Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मैदे की chakli की ये शानदार रेसिपी। आप इसे सुबह या दिन की चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है, ये बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाती है। तो आइए बिना कोई देर के इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मैदे की chakli बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 300 ग्राम मैदा। इसको मैंने परात में मैदे की छलनी से छान लिया है। इसके अलावा मैंने यहाँ पर लिया है एक प्लेट। प्लेट के ऊपर हम एक सूती कपड़ा बिछाएंगे, उसके ऊपर हम डालेंगे ये मैदा जो कि हमने छान के भी परात में रखा हुआ था, वो हमें सारा मैदा इसके अंदर डाल देना है। अब हम कपड़े के चारों कोने पकड़ेंगे और एक टाइट नोट लगाएंगे। हमें इसकी एक पोटली बनानी है जिसको कि हमें एक टाइट नोट लगा के अच्छे से बंद कर लेना है। ये देखिए, इस तरह से एक कोने को पकड़ना है और इस तरह से गोल घुमा के टाइट नोट लगा देनी है। ये देखिए, इस तरह से मैंने एक अच्छी सी पोटली बना ली है। अब मैंने यहाँ पर लिया है एक इडली पॉट, इसके अंदर मैंने दो ग्लास पानी डाल दिया है। उसके ऊपर अब हम रखेंगे ये खमण का सांचा या प्लेट, उसके ऊपर हम इस पोटली को रख देंगे। अब हम इडली पॉट का ढक्कन लगाकर इसे गैस पर 15 से 20 मिनट के लिए स्टीम होने देंगे। अगर आपके पास ये पॉट नहीं हो तो कोई बात नहीं, आप कोई भी एक तपेली लें, उसके अंदर दो से तीन ग्लास पानी डालें, उसके ऊपर उसकी साइज़ की एक प्लेट रखें, उसके ऊपर इस पोटली को रख दें और उसके ऊपर कोई भी एक प्लेट उल्टी ढक कर रख दें। हमें सिर्फ इस मैदे को स्टीम करना है, वो आप कैसे भी कर सकते हैं। हमें गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और 15 से 20 मिनट तक इसे स्टीम करना है। ये देखिए, 15 से 20 मिनट हो चुके हैं। अब हम पोट का ढक्कन हटाएंगे बहुत ही आहिस्ता से, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म है अभी। हमने गैस बंद कर दिया है। अब हम इस पोटली को बाहर निकाल लेंगे। पोटली गर्म है, थोड़ा ध्यान से पकड़े। अब मैंने वही परात ली है पहले वाली, उसके ऊपर मैंने इस मैदे की छलनी को रखा है। हमें इस मैदे को दोबारा छानना है। छानने से हमारी maida chakli जो है वो बहुत ही शानदार बनेगी, बहुत ही अच्छी बनेगी, बहुत ही क्रंची सी और प्लस उसमें सॉफ्टनेस भी रहेगी। मोयन वाली जो होती है chakli उस तरह की, हम इसमें मोयन बिल्कुल नहीं डालने वाले, लेकिन फिर भी ये मोयन जैसी ही लगेगी क्योंकि हमने मैदे को स्टीम कर लिया है और हम इसे दोबारा से छान रहे हैं इसकी वजह से।
हमें इस तरह से मैदे को तोड़ लेना है। थोड़ा ध्यान से तोड़ें, ये अंदर से भी गर्म है। ये इस तरह से बंध जाता है स्टीम करने के बाद, लेकिन इससे maida chakli बहुत ही अच्छी बनती है। हम इस तरह से इसे फोड़ते जाएंगे और इसे छान लेंगे। हमने इसे एक बार पहले भी छाना था मैदे को, अगर आप उस टाइम नहीं छानते हैं तो कोई बात नहीं, क्योंकि हमें इस टाइम छानना ही है। ये देखिए, हमें इस तरह से अच्छे से मसलते जाना है और इसे छानते जाना है। ये देखिए, मैंने सारे मैदे को अच्छे से छान लिया है। हमारा मैदा बहुत ही ज़्यादा स्मूथ लग रहा है। हालांकि मैदा पहले ही स्मूथ होता है, लेकिन ये और भी ज़्यादा स्मूथ लग रहा है। यहाँ पर मैंने लिए हैं तीन छोटी चम्मच white til, एक चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर। आप यहाँ पर आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर भी ले सकते हैं। इसके अंदर मिर्च मसाले थोड़े कम ही अच्छे लगते हैं, लेकिन काली मिर्च पाउडर तो आप ज़रूर डाल सकते हैं। अदर मसाले इसमें नहीं डालें। ये जितनी सिंपल होगी, प्लेन होगी, उतनी अच्छी लगेगी। हम इन मसालों को अच्छे से, हमें इसमें मोयन की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ये वैसे ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, बहुत ही स्मूथ है। देखिए, हमने सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम थोड़ा-थोड़ा सा पानी इसके अंदर डालते जाएंगे और थोड़ा टाइट आटा गूंथ कर रेडी करेंगे। हमें इसका एक टाइट डो लगाकर रेडी करना है। आप इसे कितना भी टाइट लगाएंगे फिर भी इसके अंदर बहुत ही सॉफ्टनेस रहेगी, इसलिए आप ध्यान रखें जितना हो सके आप इसका एक टाइट डो लगाने की कोशिश करें। थोड़ा-थोड़ा पानी डालें। ये देखिए, हमारा मैदा जो है अच्छे से बंधने लगा है। मुश्किल से दो मिनट और लगेंगे हमारा डो रेडी होने में। अच्छे से मसल मसल कर हमें गूंथना है। ये देखिए, हमारा डो बनकर बिल्कुल रेडी है। अब chakli banane के लिए मैंने यहाँ पर इस तरह की मशीन ली है, chakli की मशीन। ये दो तरह की आती है, एक हाथ से ऊपर से घुमाने वाली, ये घुमाने वाली नहीं है, ये प्रेस करने वाली है। मैंने ऊपर से इसका ढक्कन खोल लिया है, नीचे एक ये chakli का जो कटर है वो लगा दिया है। chakli का कटर इस तरह का होता है। अब हमें इसके इस मैदे को भर देना है अच्छे से प्रेस करते हुए। दो बार में ये सारा मैदा इसके अंदर हम भर सकेंगे। इस मैदे से सिर्फ दो बार की ही chakli बनेगी। दो बार में हम सारी chakli बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए, मैंने फिफ्टी परसेंट आटा इसके अंदर भर दिया है, फिफ्टी परसेंट बचा है।
अब हम मशीन का वापस ढक्कन लगा देंगे। इस मशीन के ऊपर इस तरह का एक छोटा सा बटन आता है, ये आप देख पा रहे होंगे, बिल्कुल छोटा सा। इसे प्रेस करेंगे तो हमारी मशीन का जो ऊपर का जो ढक्कन है वो नीचे की तरफ आ जाएगा और अब हम उसे टाइटली कस देंगे। हमें अच्छे से उसे कसना है, वरना जब हम उसे प्रेस करेंगे वो निकल जाएगा। ये देखिए, मैंने मशीन को अच्छे से टाइट कस लिया है। अब हम chakli बनाना स्टार्ट करते हैं। हो सकता है स्टार्टिंग में दो तीन chakli आपसे अच्छे से नहीं बने, फिनिशिंग नहीं आए, लेकिन जैसे जैसे आप chakli बनाते जाएंगे आपकी chakli में फिनिशिंग आती जाएगी। आपको जितनी बड़ी या छोटी chakli बनानी है आप उतनी बड़ी या छोटी बना सकते हैं। ये देखिए, हमें chakli इस तरह से बनाते जाना है। ऊपर से पीछे की साइड से हमें मशीन को प्रेस करते हुए जाना है और इस तरह से राउंड राउंड घुमाना है। ये देखिए, आपको जितनी बड़ी बनानी हो उतनी बड़ी बनाएं और फिर इसे तोड़ दें। ये देखिए, हम जैसे जैसे chakli बनाते जाएंगे हमारी chakli में फिनिशिंग आती जाएगी और आप काफ़ी फास्ट काम कर सकेंगे बाद में धीरे धीरे। ये देखिए, मैंने सारी chakli को बनाकर रेडी कर लिया है। हमें सारी chakli को एक साथ ही बना लेना है क्योंकि बाद में हमारे पास टाइम नहीं होता है chakli बनाने का। अगर आप एट ए टाइम बनाते हैं तो उससे क्या है, हमारी chakli सारी एक जैसी नहीं बनती है, बीच बीच में जल भी जाती है। इसीलिए मैं सारी चकलियाँ पहले ही बना लेती हूँ। यहाँ पर मैंने एक फ्लेट पैन लिया है और उसके अंदर ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। हमें चकलियों को deep fry करना होता है।
जहाँ तक हो सके आप एक फ्लैट पैन ही लें।
यानी कि चपटी कढ़ाई, जितना चपटा बर्तन होगा आपका फ्राई करने के लिए हमें chakli डालने में और निकालने में उतनी ही आसानी होगी। आपके पास जो भी फ्लैट बर्तन हो आप वो लें। और इस तरह का मैंने एक छोटा सा चम्मच लिया है, छोटा सा स्पैचुला बोल सकते हैं जिसे आप। ये देखिए, हम इस तरह से एक एक chakli को उठाएंगे और इसके अंदर डालेंगे ताकि हमारी chakli जो है आड़ी टेढ़ी नहीं होगी, उसका शेप नहीं बिगड़ेगा और वो एज it is रहेगी। इसलिए मैंने यहाँ पर छोटे से स्पैचुला का यूज़ किया है। अगर आप हाथ से उठाकर chakli को डालते हैं तो हो सकता है इसका शेप थोड़ा बिगड़ जाए। हम एक एक करके सारी chakli इसके अंदर डाल देंगे। हमें तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना होता है, मीडियम गर्म करना होता है। हमारा तेल परफेक्ट गर्म हुआ है या नहीं, इसकी पहचान ये है कि जैसे आप इसके अंदर chakli को डालेंगे हमारी chakli जो है वो ऊपर उठने लगेगी। मुश्किल से चार से पाँच मिनट भी नहीं लगते हैं, तीन चार मिनट में ही हमारी chakli बन जाती है। ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा कलर आया हमारी chakli का। हमारे chakli के पकने की पहचान यह है कि जैसे हमारी chakli बन जाएगी ये नीचे तले में बैठने लगेगी।
ये देखिए, हमारी chakli बिल्कुल परफेक्ट बनी है और बहुत ही अच्छा कलर आया है इसका। ध्यान रहे कि आपको तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं रखना है, मीडियम ही रखना है। स्टार्टिंग से एंड तक आपको गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है। अगर आप गैस का फ्लेम हाई करते हैं तो आपकी चकलियाँ जल जाएगी, अगर कम करते हैं तो आपकी चकलियाँ बहुत ही कड़क कड़क हो जाएगी और अच्छी नहीं बनेगी। अगर आपको परफेक्ट chakli चाहिए तो गैस का फ्लेम स्टार्टिंग से एंड तक मीडियम रखें। अब हम सेकंड बैच की चकलियाँ भी डाल देंगे। ये देखिए, सेकंड बैच की chakli को भी मैंने डाल दिया है। सारी चकलियाँ जो है जैसे जैसे हम डालते गए ऊपर आती गई। अब देखिए, आप देख सकते हैं, नोटिस कर सकते हैं इस चीज़ को कि हमारी चकलियाँ जैसे बनकर रेडी हुई सब तले के नीचे ये बैठ गई है, मतलब ये परफेक्ट तरीके से बन चुकी है। आप इसे बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करें, हल्का सा गोल्डन कलर आए और आप इसे बाहर निकाल लें, वरना ये अच्छी नहीं लगेगी, कड़वेपन में लगेगी। इसलिए आप इस बात का खास ध्यान रखें, इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो, जैसे ये लाइट कलर हो आप इसे निकाल लें। ये देखिए, हमारी सारी चकलियाँ बनकर रेडी है। मैं आपको एक तोड़कर भी बताती हूँ। ये देखिए, ये कितनी आसानी से टूट रही है और काफ़ी क्रंची बनी है ये। लोग अक्सर इस रेसिपी को होली पर बनाना पसंद करते हैं, तो प्लीज़ इस होली आप भी मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। मैदे की chakli बनाना बहुत ही आसान होता है, लेकिन हमें इन छोटी-छोटी tips का ध्यान रखना होता है जिससे कि हमारी chakli जो है वो परफेक्ट बनती है, जो कि मैंने आपको इस वीडियो में बताई है। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.